अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, I hope you all are doing good. Welcome back to my YouTube channel. तो आज हमारे किचन में Kheer बन रही है, जिसके लिए पहले आपने एक बाउल ले लेना है, उसमें HALF CUP RICE डालना है, उसको अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश कर लेने के बाद आपने इसको हाथ से ही है जो क्रश कर लेना है। अच्छे से क्रश करने के बाद आपने पैन में डेढ़ किलो दूध लेना है और उसमें तीन छोटी इलायची डाल देनी है और बॉयल आने तक का वेट करना है। जैसे ही दूध में बॉयल आ जाएगा आपने इसमें क्रश किए हुए चावल ऐड कर देने हैं और फिर इसको अच्छे से हिला के पंद्रह मिनट के लिए पकने देना है। और उतनी देर हम CARAMEL SAUCE तैयार कर लेते हैं, जिसमें मैंने वन पैन के अंदर वन कप ही शुगर ऐड किया और दो घूंट जितना इसमें पानी जाएगा। अब आपने इसको अच्छे से लो फ्लेम के ऊपर जो है वो पकाना है। यहाँ पे आपने फ्लेम को हाई बिल्कुल नहीं करना, वरना ये सॉस जल जाएगी। जब तक गोल्डन ब्राउन कलर की नहीं हो जाएगी आपने इसको अच्छे से पकाना है। इस दौरान अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे देखें अब इसका कलर हल्का सा चेंज हुआ है, तो आपने इसके अंदर टू स्पून जितना पानी डाल देना है। जब तक इसका कलर डार्क नहीं हो जाता आपने इसको लो फ्लेम के ऊपर पकाना है। यहाँ पे हमारी सॉस थिक हो गई थी और जो है कलर भी चेंज हो गया था, तो अब आपने इसका चूल्हा बंद कर देना है और इसको साइड पे रख देना है। दूसरी जगह हमारे चावल भी जो है वो गल गए थे। अब इसके अंदर हम ये सॉस डाल देंगे जो हमने बनाई थी। अब देखें आप सॉस डालते ही इसका कलर जो है वो चेंज हो गया था, लाइट ब्राउन सा आ गया था। अब इसके अंदर टू tea spoon COCONUT POWDER जाएगा, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, और टू TABLE SPOON जितने CONDENSE MILK जाएगा। और CONDENSE MILK भी ऑप्शनल, अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप मत डालिएगा। और वन TABLE SPOON इसकी में CREAM CREAM जाएगी। अब इसका टेक्सचर आप देख सकते हो कितना स्मूथ हो गया था। बस जी यहाँ पे हम इसको डिश आउट कर लेंगे। इंस्टेंट Kheer थी, ये बहुत ही जल्दी बन गई थी। आप इसको एक दफ़ा लाजमी ट्राई कीजिएगा। और एंड पे आप इसको GARNISHING के ऊपर, GARNISHING के लिए BADAM भी डाल सकते हैं। और ये इसकी फाइनल लुक थी। बस जी यही आज की वीडियो थी। I hope you like this video. मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।